हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको ये Bhakarbadi बनाकर दिखा रही हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा आसान रहती हैं, जिसके मसाले का बहुत ज़्यादा टेस्ट होता है और ये काफ़ी क्रंची बनती हैं। ये देखिए, तो आवाज़ से तो आपको पता चल ही गया होगा। तो चलिए फिर इसको झटपट से बनाते हैं। सबसे पहले मसाला बना रही हूँ। इसके लिए मैंने जो नारियल है वो लिया है, पका हुआ नारियल लिया है, यानी कि बिना पानी वाला। इसके बाद ही दो चम्मच सौंफ, दो चम्मच साबुत धनिया और ये खसखस एक छोटा चम्मच, दो चम्मच इसमें मैंने मूंगफली के दाने लिए, इनको रोस्टेड किया और इनके छिलके निकाल दिए। दो चम्मच मैंने वाइट वाले तिल लिए और एक चम्मच इसमें जीरे लिए हैं। तो आपको ध्यान रखना है, मेजरमेंट इसी तरह से ही लेना है, कोई एक आध चीज़ कम हो गई तो कोई बात नहीं। सभी को हल्का सा रोस्टेड किया, हालाँकि धनिया भुना हुआ था लेकिन फिर भी गर्म कर रही हूँ मैं। और बस मिक्सी के जार में ले लिया है। इसमें मैं एक चौथाई चम्मच ये हींग और ये लाल मिर्च का पाउडर एक चम्मच से एक चम्मच से थोड़ी सी कमी है, और आधा चम्मच मैं इसमें अमचूर का पाउडर ले रही हूँ। अमचूर आप अपने अकॉर्डिंग ही ले सकते हैं, जितना आप खट्टा पसंद करते हो। और इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर एक चम्मच, और इसके बाद ही गरम मसाले का पाउडर एक चम्मच और आधी चम्मच गरम मसाला आप कोई सा भी ले सकते हैं। और इसके बाद अब मैं इसमें ये देखिए चीनी ऐड कर रही हूँ, तो एक चम्मच मैंने इसमें चीनी भी ऐड कर दी है। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आपको उतना ही ऐड करना है जितना आप ये मसाला बनाकर तैयार कर रहे हो, यानी कि मसाले के अकॉर्डिंग ही, क्वांटिटी के अकॉर्डिंग। और इसके बाद मैं इसमें जीरा वन पाउडर ऐड कर रही हूँ एक चम्मच। बस अब मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी और ये देखिए ये अच्छा खासा मसाला तैयार हो चुका है Bhakarbadi का। इसको आप किसी के साथ भी खा सकते हैं, ये बहुत ही मज़ेदार बनता है, यानी कि कई चीज़ों में यूज कर सकते हैं। कोई नाश्ता हो उसमें भी आप ये यूज कर सकते हैं। अब मैंने मैदा ली, मैदा मैंने कह सकते हैं दो कटोरी लिया है और एक कटोरी से कम मैंने बेसन लिया है, यानी कि एक जितनी मैदा है उसका एक चौथाई मैंने बेसन लिया है। इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करूँगी। नमक उतना ही ऐड करना है जितना कि मैंने बेसन और मैदा ली है। तो बस इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है। इसका आपको एक आटा बना के तैयार करना है, वो भी कह सकते हैं पूड़ी की तरह टाइट नहीं और रोटी की तरह सॉफ्ट नहीं। इसमें अजवाइन डाल दी है, दोनों हाथों से अच्छे से रगड़ कर आपको फिर अजवाइन डाल देना है। आधा चम्मच ये हल्दी का पाउडर और इसमें अब बारी आती है मोइन लगाने की। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी Bhakarbadi बनके तैयार होती है। इनको आप कई दिनों तक स्टोर करके रख सकती हैं, ये ख़राब भी नहीं होती हैं। इसमें मैंने मोइन के लिए जो तेल लिया है वो तीन चम्मच लिया है, तीन बड़ा ही चम्मच आपको दिखाई दे रहा होगा। और ध्यान रखना है ये आपको गर्म ही तेल लेना है, इतना गर्म लेना है कि आप इसको टच ना कर पाएँ बस।
धीरे धीरे करके अच्छे से मिक्स करें और मोइन आपको जब तक लगाना है, जब तक कि आप देखें एक लड्डू सा ना बनने लगे। इस तरह से जब एक लड्डू बनने लगे तो आप समझ जाएँ ये तैयार है। अब इसको हल्के गुनगुने पानी से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएँ और इसका एक आटा बनाकर तैयार करना है। तो देखा आपने कितना आसान है इसको बनाना। तो बस ये आटा बन के तैयार हो चुका है। इसी तरह से ही आपको इसका एक आटा बनाकर तैयार करना था। अब चलिए, सारी तैयारियाँ हो चुकी हैं तो चलिए फिर Bhakarbadi बनाने का टाइम आ चुका है। वैसे तो मैंने मसाला एक दिन पहले ही बनाकर रख दिया था और एक दिन बाद ही मैंने ये जो Bhakarbadi बनाकर तैयार की है। सबसे पहले इस तरह से आपको बेलन से बेलते जाना है और ये देखिए मैंने इसको काफ़ी पतला बेला है। वैसे आपने देखा होगा मार्केट में काफ़ी मोटी मिलती हैं, लेकिन आप जैसा पसंद करते हो उसी के अकॉर्डिंग इसको बेल कर तैयार कर सकते हैं। मेरे घर में इसी तरह से ही पतला ही पसंद करते हैं। चारों तरफ मैं इसमें जो मीठी वाली चटनी रहती ना, वही लगा रही हूँ। तो चारों तरफ मीठी वाली चटनी लगा दें आप। इसका तो वीडियो मैंने डाल रखा है और अगर आप कहें तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो मैं आपको बता दूंगी ये अमचूर की मीठी चटनी किस तरह से बनाकर तैयार कर सकते हैं आप अपने घर में। अब ये जो मसाला है वो भी अच्छे से ही लगाना है, जिससे इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आए। चारों तरफ ही अच्छे से ही मसाला लगाने के बाद ही अब बारी आती है रोल बनाने की। तो वो मैं धीरे धीरे करके इसको टाइटली फोल्ड करती रहूँगी, जिससे इसमें बिल्कुल भी गैप ना रहे। और इसी तरह से ही आपको इसको फोल्ड करते जाना है। और अब मैं अच्छे से एक रोल बनाकर तैयार करूँगी, यानी कि दोनों हाथों से इस तरह से इसका रोल बनाऊँगी, जिससे ये अच्छा खासा ये टाइटली रोल हो जाएगा। वैसे तो मटरी पपड़ी सभी लोग नॉर्मल बनाते हैं, लेकिन जब ये अलग प्रकार से चीज़ आप बनाकर देखेंगे तो यकीन मानिए आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। वैसे तो कई लोग घर पर इसको बनाकर तैयार भी करते हैं, लेकिन जो नहीं करते हैं तो आपको पता चले गया होगा कितना ज़्यादा आसान है इसको घर पर बनाना। बस धीरे धीरे करके मैं कुछ गैप देते हुए इसको कट करती जाऊंगी। और ये देखिए ये Bhakarbadi बनके तैयार हो चुकी है। इसको मैं हल्का सा प्रेस करूँगी और ये इसी तरह से ही बनाकर मैं रखती जाऊँगी। तो देखा आपने कितनी ज़्यादा अच्छी ये आप घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। मार्केट में तो काफ़ी कॉस्टली भी आती है। दूसरी बात ये भी है कि वो कितने दिन पहले बनाकर रख रहे हैं। सबसे अच्छी बात रहेगी कि आप घर पर ही इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए अब ये सभी को मैं इस तरह से बनाती जा रही हूँ। एक साइड मैंने कढ़ाई भी रख दी है, उसमें तेल डाल दिया है। तो तेल भी गर्म हो चुका है। तेल आपको अच्छा खासा गर्म करना है, बहुत ज़्यादा नहीं और बहुत कम भी नहीं। ये देखिए धीरे धीरे करके मैं इनको डालती जाऊंगी और आपको ध्यान रखना है इनको गोल्डन होने तक आपको फ्राई करना है। तो सारी Bhakarbadi मिनटों में ही बनकर ये तैयार होने वाली हैं। यकीन मानिए इनका टेस्ट आपको इतना पसंद आएगा कि अब आप मटरी या पपड़ी बनाना तो भूल ही जाएंगे, सिर्फ यही बनाकर ही तैयार करेंगे। तो ये तैयार हो चुकी हैं, कितनी ज़्यादा crispy बनी है।
ये तो आपको पता चल ही रहा होगा। अगर पसंद आती हैं तो फिर से कहूँगी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।
बेल आइकन जो दबा दें, जिससे आपको सारी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहे। और कोई सजेशन हो तो ज़रूर दें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।